नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। जीन ड्रीज, जो कि अक्सर फूड डिस्ट्रीब्यूशन और आधार से संबंधित इश्यूज के बारे में लिखते रहते हैं, इन्हीं के द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। सबसे पहले बात करते हैं कंटेक्स्ट की। देखो, आमतौर पर एक्सपर्ट्स के द्वारा ये माना जाता है जो रूरल पुअर हैं, यानी ग्रामीण इलाकों में जो गरीब लोग रहते हैं वो ज़्यादा इनसिक्योर होते हैं as comparison to urban poor. ऐसा क्यों? ऐसा देखो इसलिए कि शहरों में जो गरीब लोग रहते हैं उनके पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं काम करने की। जैसे देखो, अर्बन एरियाज में स्ट्रीट्स में स्नैक्स बेचे जा सकते हैं, रिक्शा खींचा जा सकता है, बहुत मुश्किल होता है रिक्शा खींचना, लेकिन बात है अपॉर्चुनिटी के अवेलेबल होने की। देखो, रूरल पुअर के लिए तो इवन रिक्शा खींचने की अपॉर्चुनिटी भी अवेलेबल नहीं होती। बहुत कम लोग रूरल एरियाज में रिक्शा का इस्तेमाल करते हैं, पॉपुलेशन भी काफ़ी कम होती है। तो एसेंस यही है जो पॉइंट राइटर बोलना चाहते हैं कि अर्बन पुअर आमतौर पे थोड़ा लेस इनसिक्योर होते हैं as comparison to rural poor, क्योंकि अर्बन एरियाज में काम करने की अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा होती हैं। बट कोविड नाइन्टीन की वजह से अर्बन पुअर भी बहुत बुरी तरह से प्रभावित हुए हैं, इंडिविजुअल लेवल पे भी और कलेक्टिव लेवल पे भी। इंडिविजुअल लेवल पे अर्बन पुअर के द्वारा काफ़ी चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है, जैसे इलनेस, अंडर एम्प्लॉयमेंट, और कलेक्टिव लेवल पे lockdowns, floods, cyclones, financial crisis, इन सब चीज़ों का सामना करना पड़ रहा है अर्बन पुअर को। देखो, सबसे आसान सॉल्यूशन तो यही है अर्बन पुअर की प्रॉब्लम्स को एड्रेस करने के लिए कि जैसे रूरल एरियाज के लोगों के लिए एक स्कीम है मनरेगा, उसी प्रकार से आप कोई एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम चला दो। एक और जो सॉल्यूशन राइटर के द्वारा दिया जाता है, अर्बन स्लम एरियाज में पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को आप यूनिवर्सलाइज कर दो, यानी जितने भी लोग रहते हैं अर्बन स्लम्स में वो सभी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से फूड ग्रेन प्राप्त कर सकते हैं, ऐसा प्रोविजन आप कर दो। बट देखो, सिर्फ फूड ग्रेन से तो काम नहीं चलेगा ना, इसलिए मनरेगा की तरह कोई एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम भी अर्बन पुअर के लिए होनी चाहिए। बट देखो, फिलहाल की पॉलिटिकल सिचुएशन को देखते हुए ऐसा लगता नहीं है कि इस प्रकार की स्कीम सरकार कोई लॉन्च करने वाली है। हालांकि लॉकडाउन लगने के बाद national urban employment guarantee scheme की बात तो काफी हुई, लेकिन ऐसी कोई स्कीम इंप्लीमेंट होगी ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा है। तो राइटर अपनी तरफ से एक स्कीम प्रपोज करते हैं। राइटर की स्कीम का नाम है ड्यूट। ड्यूट मतलब decentralised urban employment and training. नाम ध्यान से देख लीजिए, ड्यूट। ड्यूट मतलब decentralised urban employment and training. इस स्कीम में क्या है, मैं आपको बिल्कुल छोटे से एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं।
देखो इस स्कीम में क्या होगा, सरकार सरकार कोई भी हो सकती है, स्टेट गवर्नमेंट, यूनियन गवर्नमेंट या फिर अर्बन लोकल बॉडीज, ये क्या करेंगे, ये जॉब वाउचर्स देंगे या फिर जॉब स्टैंप्स देंगे। किनको? पब्लिक इंस्टीट्यूशंस को, जैसे स्कूल है, कॉलेज है और कोई पब्लिक इंस्टीट्यूशन है, जैसे jail, offices, department, railway stations, transport corporations, public sector enterprises, neighbour association, urban local bodies, इन सबको जॉब स्टैंप्स दी जाएंगी यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। और जॉब स्टैंप्स में होगा क्या? जॉब स्टैंप्स में यह होगा कि आप इनकी सहायता से लोकल लेवल पे वर्कर्स को हायर कर सकते हो। सिंपल सा देखिए, आपने कई बार देखा होगा कि कुछ कंपनीज अपनी एम्प्लॉइज को फूड कूपन्स देती हैं। फूड कूपन्स मतलब आप ये कूपन ले जाइए और नीचे कैंटीन में आप ये फूड कूपन दोगे, इसके बदले में आपको खाना मिल जाएगा। उसी प्रकार से मान लीजिए यूनियन गवर्नमेंट ने एक जॉब स्टैंप दी किसी स्कूल प्रशासन को, तो स्कूल प्रशासन उस जॉब स्टैंप की सहायता से किसी वर्कर को हायर कर सकता है आठ घंटे के लिए या फिर चार घंटे के लिए। और जब वो वर्कर काम कर लेगा तो वर्कर अपनी डिटेल्स प्रोवाइड करेगा कि ये मेरे अकाउंट है, डायरेक्टली यूनियन गवर्नमेंट उस वर्कर के खाते में पैसा डाल देगी। तो स्कूल प्रशासन का बीच में कोई रोल नहीं है, स्कूल प्रशासन अपनी तरफ से पैसा नहीं दे रहा है, स्कूल प्रशासन को यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जॉब स्टैंप मिली है कि आप वर्कर को हायर कर लो, पैसा हम दे देंगे। तो स्कूल प्रशासन वर्कर को हायर करेगा, काम करवाएगा और पैसा मिल जाएगा उस वर्कर को सीधा सीधा यूनियन गवर्नमेंट से। इस प्रकार से ये पूरा जो कंसेप्ट है वो काम करेगा। कंसेप्ट आपको पूरा समझ में आ गया ना? बिल्कुल सिंपल है। यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से या फिर स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से जो पब्लिक इंस्टीट्यूशंस हैं जैसे यूनिवर्सिटीज, हॉस्टल, स्कूल, हॉस्पिटल्स, इनको जॉब स्टैंप दे दी जाएगी। जॉब स्टैंप मतलब फॉर एग्जांपल एक जॉब स्टैंप है दस घंटे की, तो आप स्कूल को मिला है ये दस घंटे का जॉब स्टैंप, तो वो स्कूल प्रशासन दस घंटे के लिए लेबर हायर कर सकता है। और जब स्कूल प्रशासन के द्वारा ऑथराइज कर दिया जाएगा कि हाँ हमने हायर कर लिया है, काम करवा लिया है, तो डायरेक्टली उस वर्कर के खाते में पैसे यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा डाल दिए जाएंगे। फायदे देखो इस ड्यूट स्कीम के काफी सारे हैं। सबसे बड़ा फायदा तो देखो ये है, ये जो पब्लिक इंस्टीट्यूशंस होते हैं ना, जैसे स्कूल, यूनिवर्सिटीज, हॉस्टल्स, इनको बहुत सारे काम करवाने होते हैं, लेकिन इनके पास पैसा नहीं होता। तो मेंटेनेंस संबंधित जो काम है, जैसे स्कूल की दीवार को व्हाइट वॉश करवाना है, टॉयलेट ठीक करवाना है, ये काम इनके अटके रहते हैं क्योंकि इनके पास पैसा नहीं होता, बजट एलोकेटेड नहीं होता। लेकिन स्कूल प्रशासन को ऊपर से जॉब स्टैंप्स मिलेंगी तो उन जॉब स्टैंप्स के बेस पे वो वर्कर हायर कर सकते हैं और मेंटेनेंस संबंधित काम करवा सकते हैं। और दूसरा देखो, लोकल लेवल पे जॉब अपॉर्चुनिटीज भी तो अवेलेबल होगी ना।
लोकल लेवल पे वर्कर्स को काम मिलेगा और सीधा सीधा उनको पैसा नहीं मिल रहा है तो उनकी जो डिग्निटी है वो भी वायलेट नहीं होगी। मतलब मेहनत का वो खाएंगे तो इससे उनकी जो डिग्निटी है वो हर्ट नहीं होगी एज कंपेरिजन टू वो सिचुएशन जिसमें सरकार फ्री में पैसा दे देती है। जैसे हम कई बार बात करते हैं यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम की। और देखो वर्क भी रेगुलेटेड रहेगा। वर्क रेगुलेटेड कैसे रहेगा? क्योंकि स्कूल प्रशासन को एक निश्चित आवर्स का जॉब स्टैंप मिला है ना, 10 घंटे का या फिर 20 घंटे का या फिर 30 घंटे का, तो उतना ही काम वर्कर्स से करवाया जा सकता है। तो इससे वर्कर्स को पता भी होगा कि हमें कितने घंटे का काम करना है और किस वेजेस पे कम करना है। जीन ड्रीज कहते हैं, देखो ये जो जॉब स्टैंप इशू की जाए ना यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा और बाद में जिसके बेस पे हायरिंग की जाए स्कूल प्रशासन के द्वारा, उसमें वेजेस ठीक मिलने चाहिए वर्कर्स को, ऐसा नहीं कि आप बहुत कम वेजेस दे दो। और क्या क्या फायदे होंगे? फायदे देखो ये होंगे, स्पेशल स्टाफ की नीड नहीं पड़ेगी पब्लिक इंस्टीट्यूशंस को, वो इन जॉब स्टैम्प्स के बेस पे हायरिंग कर सकते हैं और कई सारे एम्प्लॉयर्स अवेलेबल होंगे मार्केट में, यानी कई सारे जॉब देने वाले पब्लिक इंस्टीट्यूशंस अवेलेबल होंगे, तो जॉब अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा होंगी वर्कर्स के लिए, उनको काम मिल जाएगा मिनिमम वेजेस पर। और चूंकि देखो डायरेक्टली पैसा वर्कर्स के अकाउंट में जाएगा तो करप्शन की संभावना कम हो जाती है। वैसे आपके मन में एक बात ये जरूर आई होगी कि करप्शन ऐसे हो सकता है कि स्कूल प्रशासन जो है वो जॉब स्टैंप अपने ही रिश्तेदारों को दे दे और बोल दे कि इन्होंने काम किया है, वास्तव में ग्राउंड लेवल पे काम हुआ ही ना हो और रिश्तेदारों के अकाउंट में सीधा सीधा पैसा चला जाए। इस चीज के, इस चीज को रोकने के लिए, इस नेक्सस को रोकने के लिए इंडिपेंडेंट प्लेसमेंट एजेंसी को कहा जा सकता है कि आप वर्कर्स को असाइन कीजिए एम्प्लॉयर्स को। मतलब स्कूल को, स्कूल को जिन वर्कर्स से काम करवाना है वो वर्कर्स किसी इंडिपेंडेंट प्लेस, प्लेसमेंट एजेंसी के द्वारा दिए जाएं स्कूल प्रशासन को। समझ गए? मतलब स्कूल प्रशासन अपनी मर्जी से किसी भी वर्कर से काम नहीं करवा सकेगा, कोई इंडिपेंडेंट प्लेसमेंट एजेंसी होगी वो स्कूल प्रशासन को यानी एम्प्लॉयर को वर्कर देगा कि भाई आपको ये व्हाइट वॉशिंग करवानी है तो आप, हम आपको वर्कर प्रोवाइड करेंगे, तो इससे करप्शन की जो संभावना है बिल्कुल कम हो जाएगी। और भी काफी सारे फायदे होंगे, जैसा एक तो हमने डिस्कस किया कि पब्लिक इंस्टीट्यूशंस में जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वहां पर मेंटेनेंस काफी ज्यादा पुअर होता है, तो इस स्कीम की सहायता से मेंटेनेंस पब्लिक इंस्टीट्यूशंस में इंफ्रास्ट्रक्चर का अच्छा हो सकेगा और स्किल्ड वर्कर्स भी आगे आ सकेंगे काम के लिए, जैसे इलेक्ट्रीशियन है, कारपेंटर है। लेकिन एक तो उनको वेजेस अच्छे देने होंगे, दूसरा उनको थोड़ा ज्यादा समय के लिए काम देना होगा। इस स्कीम में स्किलिंग का भी कंपोनेंट ऐड किया जा सकता है। जैसे देखो कोई ऐसा पर्सन है जिसको कारपेंटर का काम थोड़ा कम आता है, लेकिन वो बाकी स्किल्ड कारपेंटर्स के साथ काम करेगा तो धीरे धीरे सीखता जाएगा। हालांकि ऐसे लोगों का वेज थोड़ा सा कम किया जा सकता है, बट स्किलिंग कंपोनेंट के ऐड करने से बहुत सारे वर्कर्स सीख भी जाएंगे स्किल्ड वर्कर्स के साथ काम करते करते। इसके बाद राइटर कहते हैं देखो ये जॉब स्कीम तो बहुत अच्छी है और इस जॉब स्कीम में भी वुमन को ज्यादा प्रायोरिटी दी जा सकती है। महिलाओं के द्वारा प्लेसमेंट एजेंसीज रन की जा सकती हैं या फिर इस पूरे के पूरे प्रोग्राम को ही महिलाओं के द्वारा रन किया जा सकता है। और इस प्रोग्राम को यानी ड्यूट जॉब स्कीम को इस प्रकार से इंप्लीमेंट किया जाए कि जो जॉब स्टैंप हो वो कम आवर्स का हो, पार्ट टाइम बेसिस पे हो, ऐसा ना हो कि आठ घंटे का हो, चार घंटे का हो एक दिन में। इससे महिलाओं को काफी फायदा होगा क्योंकि काफी सारी गरीब महिलाएं अर्बन एरियाज में वो पूरा दिन काम नहीं कर सकती, लेकिन हाँ चार घंटों के लिए वो काम कर सकती हैं। उनके लिए ऐसा मैनेज करना आसान होता है। और देखो अगर महिलाओं को काम मिलता है तो इकोनॉमिकली वो ज़्यादा मजबूत होती हैं। और आपको भी पता है अगर महिलाएं इकोनॉमिकली ज़्यादा मजबूत होती हैं तो पैट्रियार्की कम होती है, इक्वालिटी ज़्यादा आती है। नेक्स्ट है, इससे महिलाओं का लेबर फोर्स में जो पार्टिसिपेशन है वो भी इंक्रीज होगा और लेबर फोर्स में महिलाओं का पार्टिसिपेशन इंक्रीज होता है तो देश की इकोनॉमी को इसका सीधा सीधा बेनिफिट होता है। देखो इस स्कीम का एक सेल्फ रेगुलेटिंग फीचर ये है क्योंकि जो हाउस होल्ड्स जिनके पास अच्छा खासा पैसा है, वेल ऑफ जो हाउस होल्ड्स हैं, वेल ऑफ जो घर हैं, उनकी महिलाएं इस स्कीम के तहत काम करने के लिए आएंगी नहीं आगे, तो फिर असल में जो फायदा होगा, असल में जो लाभ उठाया जाएगा इस स्कीम का, गरीब परिवारों की महिलाओं के द्वारा ही उठाया जाएगा। ये सेल्फ रेगुलेटिंग फीचर है, मतलब सरकार को कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं है, अपने आप ही जो गरीब परिवारों की महिलाएं हैं वही आएंगी आगे काम करने के लिए। और अगर महिलाओं को ज्यादा मौका दिया जाता है इस जॉब स्कीम में तो भी करप्शन कम होगा। देखो बेशक डर के चलते हो, लेकिन महिलाएं कम करप्शन में संलिप्त होती हैं। राइटर बोलते भी हैं बेशक डर ज्यादा लगता हो महिलाओं को इसलिए वो ज्यादा करप्शन कम करती हैं, लेकिन ये बात तो सही है कि महिलाएं जो हैं वो करप्शन कम करती हैं। इसीलिए लोकल बॉडीज में भी यही बात बोली जाती है, लोकल बॉडीज में अगर महिलाओं को ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन मिलती है तो करप्शन कम होगा। लास्ट में राइटर के द्वारा कहा जाता है देखो कुछ यूरोपियन कंट्रीज में जो सर्विस वाउचर्स दिए जाते हैं उनसे ये मिलता जुलता कंसेप्ट है जॉब स्टैंप का, लेकिन थोड़ा अलग है। कई सारे यूरोपियन कंट्रीज में क्या होता है, सरकार लोगों को ये सर्विस वाउचर्स देती है कम रेट पर। जैसे मान लीजिए एक दिन का क्लीनिंग का जो वेज है पांच सौ रुपये, तो सरकार सर्विस वाउचर दे देगी एक दिन का सौ रुपये में। तो फिर हाउस होल्ड से इन सर्विस वाउचर्स की सहायता से लोकल लेवल पे कुछ सर्विसेज अवेल कर सकते हैं, जैसे क्लीनिंग, कुकिंग। मकसद यही होता है कि लोकल लेवल पे जॉब क्रिएट करना।
सब्सिडाइज्ड होते हैं ये सर्विस वाउचर्स। सरकार विभिन्न हाउस होल्ड्स को दे देती है कम रेट पर और वो उन सर्विस वाउचर्स की सहायता से लोकल लेवल पे वर्कर्स को हायर करके अपने घरों का काम करवा सकते हैं। लेकिन राइटर जो ये स्कीम प्रपोज कर रही हैं, इसमें ये जॉब स्टैंप दी जाएगी पब्लिक इंस्टीट्यूशंस को, ना कि लोकल लेवल पे हाउस होल्ड्स को अपने घर का काम करवाने के लिए। कंक्लूजन में ये बोला जाता है, हो सकता है इस जॉब स्कीम में कुछ कमियां हों, लेकिन देखो कमियां तभी सामने आएंगी जब पायलट बेसिस पे इस स्कीम को इंप्लीमेंट किया जाएगा। शुरुआत में किसी स्टेट के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में ट्रायल के बेसिस पे इस स्कीम को इंप्लीमेंट किया जा सकता है और अगर स्कीम सफल साबित नहीं भी हुई तो काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। बहुत सारी ऐसी बातें सामने आएंगी इस पायलट प्रोजेक्ट में जो कि फर्दर स्कीम्स को लॉन्च करने में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल साबित होंगी। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.